ऐतिहासिक लेख। असहयोग आंदोलन से पूर्ण स्वराज्य की मांग तक। बी एस रावत द्वारा लिखित। असहयोग आंदोलन के बाद भारत का राष्ट्रीय आंदोलन जिस चरण की ओर अग्रसर हुआ, वो सविनय अवज्ञा आंदोलन का चरण सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट था। गांधी जी द्वारा संचालित असहयोग आंदोलन के परिणाम स्वरूप भारत का राष्ट्रीय आंदोलन जन आंदोलन बन चुका था। जनता में जीवन के प्राय सभी क्षेत्रों में उत्साह दिखाई पड़ने लगा था। विविध सम्मेलनों में शासन की नीतियों व उसके कार्यों की आलोचनाएँ होती थीं। श्रमिक आंदोलन की जड़ें जम रही थीं और श्रमिक संगठनों की ओर से भी संघर्षपूर्ण नीति का अनुसरण हो रहा था, जैसा सरकार द्वारा विटले आयोग की नियुक्ति के समय उनके द्वारा आयोजित प्रदर्शनों से प्रकट था। कृषक वर्ग भी लगातार जागृत हो रहा था, जैसे सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में किसानों द्वारा गुजरात में किए गए सफल सत्याग्रह से प्रकट था। देश का शिक्षित वर्ग भी आंदोलनकारी हो रहा था, क्योंकि स्वराजवादियों के काउंसिल प्रवेश से भी उन्हें कोई अच्छा परिणाम निकलता नहीं दिखाई दिया था। जैसा श्री जवाहरलाल नेहरू ने अपनी जीवनी में लिखा है, देश सन 1920-22 की निराशा से निकल चुका था और उसका वातावरण उत्तेजनापूर्ण था। स्वराजवादी कार्यक्रम से शासक वर्ग को ये स्पष्ट हो गया था कि भारतीयों को मॉन्टफोर्ट जैसी योजनाओं से संतुष्ट नहीं किया जा सकता था। साइमन कमीशन की नियुक्ति एवं भारतीयों द्वारा उसका विरोध। ऐसी स्थिति में जिस शाही कमीशन, रॉयल कमीशन की नियुक्ति सन 1919 के भारतीय शासन अधिनियम की व्यवस्थानुसार सन उन्नीस में होनी थी, उसकी नियुक्ति ब्रिटेन की सरकार ने 8 नवंबर 1927 में ही कर दी। ये आयोग सात सदस्यीय था, जिसके सभी सदस्य अंग्रेज़ थे और सर जॉन साइमन अध्यक्ष। उस समय इंग्लैंड की लॉर्ड सभा में लॉर्ड सिन्हा व श्री सकलतवाला भारतीय सदस्य थे। अतः पूर्ण गौरांग आयोग की नियुक्ति को भारतीयों ने भारतीयों का अपमान समझा। अतः भारत की केंद्रीय व्यवस्थापिका ने एक प्रस्ताव पारित कर इंग्लैंड की सरकार से भारतीय व ब्रिटिश नेताओं का एक गोलमेज सम्मेलन आयोजित करने का अनुरोध किया, जिसमें भारत के लिए किसी उत्तरदायी शासन की योजना पर विचार किया जा सके। सरकार ने प्रस्ताव पर कोई ध्यान नहीं दिया, अतः कांग्रेस ने आयोग के बहिष्कार का निर्णय निश्चित किया। पंडित मोतीलाल नेहरू ने घोषणा की कि सरकार आयोग के साथ भारतीयों के सहयोग की आशा तभी कर सकती है जब आयोग के आधे सदस्य भारतीय हों।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ओर से भी उसके अध्यक्ष श्री श्रीनिवास आयंगर ने 14 नवंबर 1927 को एक वक्तव्य दिया, जिसमें उन्होंने ब्रिटिश संसद की इस मान्यता को पूरी तरह अनुचित बताया कि स्वराज्य संबंधी भारतीयों की योग्यता का निर्धारण करना उसके अधिकार की बात है और कहा कि आयोग में किसी भारतीय का सम्मिलित न किया जाना भारतीयों की योग्यता का खुला अपमान है। उन्होंने ये घोषणा की कि ऐसी स्थिति में कांग्रेस का न तो आयोग के समक्ष कोई साक्ष्य दे सकती है और न वो उन केंद्रीय अथवा प्रांतीय विशिष्ट समितियों के गठन में सम्मिलित हो सकती है, जिन्हें आयोग के साथ सहयोग करने के लिए गठित किया जाना था। वरन आयोग की कार्रवाई के मुकाबले में वो भारत के अन्य दलों के सहयोग से भारत के लिए एक स्वराज्य संविधान बनाएगी। 16 नवंबर 1927 को मुस्लिम लीग अध्यक्ष श्री मोहम्मद अली जिन्ना ने भी एक प्रेस वक्तव्य के द्वारा ये स्पष्ट किया कि इस बात पर अखिल भारतीय कांग्रेस, भारतीय मुस्लिम लीग, अखिल भारतीय उदारवादी संघ, भारतीय व्यापारिक संघ, मिल मालिक संघ तथा हिंदू महासभा आदि सभी संस्थाओं के नेता एकमत हैं कि जिस रूप में आयोग का गठन किया गया है, उसमें न तो वे स्वयं भाग ले सकते हैं और न वे उससे कोई सहयोग ही कर सकते हैं। विभिन्न राजनीतिक दलों द्वारा व्यक्त विचारों की पुष्टि उनकी संस्थाओं द्वारा भी की गई। 27 दिसंबर 1927 को कांग्रेस ने अपने मद्रास अधिवेशन में आयोग के बहिष्कार का निश्चय किया। उसी दिन भारतीय उदारवादी संघ ने भी आयोग के बहिष्कार का प्रस्ताव पारित किया। मुस्लिम लीग ने भी दिसंबर में हुए अपने अधिवेशन में आयोग के बहिष्कार का निश्चय किया और अन्य दलों के साथ मिलकर भारत के लिए एक संविधान बनाने के लिए एक समिति की नियुक्ति की। हिंदू महासभा व खिलाफत कांग्रेस आदि ने भी उक्त दलों का अनुसरण किया। ऐसी स्थिति में जैसा स्वाभाविक था, आयोग जब 3 फरवरी 1928 को बंबई आया तो उसका स्वागत हड़ताल द्वारा हुआ। जहां जहां आयोग गया, वहाँ उसका निरादर किया गया और काले झंडों व साइमन वापस जाओ के नारे से उसके समक्ष उसके प्रति भारतीय भावनाओं का प्रदर्शन किया गया। प्रदर्शनकारियों द्वारा ऐसा न किया जा सके, इसके लिए सरकार की ओर से उनका दमन किया गया। इस संबंध में पुलिस व प्रदर्शनकारियों में अनेक स्थानों पर मुठभेड़ें हुई। इस सिलसिले में लाहौर में जो कुछ हुआ, उसने देश की क्रोधाग्नि और अधिक बढ़ा दी। वहाँ आयोग के विरुद्ध प्रदर्शनों के आयोजक लाला लाजपत राय थे। प्रदर्शन पूर्णतः शांत रहे। इसकी व्यवस्था करते हुए लाला लाजपत राय पर सरकार की ओर से काम करने वाले एक पुलिस अधिकारी ने वार किया। लालाजी हृदय रोग के रोगी थे। सीने पर असह्य चोट लगने से घटना के कुछ दिनों बाद ही उनकी मृत्यु हो गई। इस घटना से आयोग के विरुद्ध प्रदर्शन देश भर में और भी उग्र हो गए और इससे उन आतंककारी कार्यों का दौर भी चला, जिनकी श्रृंखला में भगत सिंह व बटुकेश्वर दत्त ने केंद्रीय व्यवस्थापिका भवन में बम विस्फोट किया।
जिस अफसर ने लाला जी को घातक चोट पहुंचाई थी, उसे सरदार भगत सिंह के समूह ने लाहौर में ही मार डाला। भारत के उस समय के वातावरण से भारत सरकार व अंग्रेज़ अधिकारी भी भयभीत हुए। स्वयं आयोग के सदस्यों के विषय में श्री जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है, जब वे लोग नई दिल्ली के वेस्टर्न होटल में ठहरे हुए थे तो गीदड़ों की आवाज़ सुनकर उन्हें ये भ्रम हुआ था कि भारत के लोग उनका पीछा कर रहे थे। साइमन आयोग का प्रतिवेदन। सब प्रकार के बहिष्कार व प्रतिरोध के बावजूद भी आयोग ने अपना काम किया और उसने अपना प्रतिवेदन दिया, जिसमें भारत के भावी शासन के लिए निम्न व्यवस्था का सुझाव दिया गया। पहला, प्रांतों में द्वैध शासन यानी डायार्की का अंत किया जाए तथा वहाँ काफ़ी हद तक उत्तरदायी शासन की व्यवस्था की जाए। पृष्ठ तिरासी। दूसरा, केंद्र में शासन का रूप यथावत अनुत्तरदायी ही बना रहे। तीसरा, संपूर्ण भारत के लिए एक व्यवस्थापिका की व्यवस्था की जाए, जिसमें ब्रिटिश भारत व देशी रियासतों दोनों के ही प्रतिनिधि हों। चौथा, मताधिकार को और अधिक व्यापक बनाया जाए, पर सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व को बनाए रखा जाए। पांचवा, बर्मा प्रांत को भारत से तथा सिंध को बंबई प्रांत से अलग कर दिया जाए। छठा, योग्यता अनुसार भारतीयों को भारतीय सेना में उच्च पद प्रदान किए जाएँ। और सातवां, भारत मंत्री को परामर्श देने हेतु भारत परिषद, इंडियन काउंसिल को बनाए रखा जाए, पर उसके अधिकार कम कर दिए जाएँ। सर्वदलीय सम्मेलन और नेहरू प्रतिवेदन। साइमन आयोग की नियुक्ति इंग्लैंड की सरकार द्वारा उस समय की गई थी जब अंग्रेज़ों द्वारा समितियों की नियुक्ति आदि से भारतीयों का विश्वास उठ चुका था। अतः साइमन कमीशन की नियुक्ति से भारतीय लोकमत संतुष्ट नहीं हो सका। कमीशन में केवल गोरे सदस्य ही नियुक्त किए गए थे। इस कारण से भी भारतीयों द्वारा उसका विरोध किया गया। संपूर्ण गोरे कमीशन की नियुक्ति का कारण बताते हुए अंग्रेज़ की ओर से ये कहा गया कि चूँकि भारतीय एकमत होकर कोई संविधान नहीं बना सकते थे, इस कारण केवल अंग्रेज़ सदस्यों का ही कमीशन बनाया गया था। अतः इसके उत्तर में दिल्ली में एक सर्वदलीय सम्मेलन हुआ, जिसके निश्चयानुसार पंडित मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में बनी सर अली इमाम, सर तेज बहादुर सप्रू व सुभाष चंद्र बोस की एक समिति ने औपनिवेशिक स्वराज्य के आधार पर संपूर्ण भारत के लिए एक संविधान बनाया, जिसकी मुख्य बातें इस प्रकार थीं। पहला, संपूर्ण भारत राजनैतिक रूप से औपनिवेशिक स्तर प्राप्त देश होगा, डोमिनियन स्टेटस। दूसरा, प्रांतों में शासन का पूर्ण उत्तरदायी शासन होगा। तीसरा, केंद्र का शासन भी उत्तरदायी शासन होगा, जिसमें गवर्नर जनरल केवल एक वैधानिक प्रमुख होगा, यानी कॉन्स्टिट्यूशनल हेड। चौथा, भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य होगा। पांचवा, मताधिकार वयस्कता पर आधारित होगा, वो सांप्रदायिकता पर नहीं होगा, वरन वो संयुक्त प्रतिनिधित्व पर आधारित होगा तथा अल्पसंख्यकों के लिए स्थान सुरक्षित होंगे। छठा, शासन की शक्तियों का विभाजन केंद्र व इकाइयों के बीच होगा तथा अवशेष शक्तियाँ केंद्र के हाथों में रहेंगी। सातवां, नागरिकों को मौलिक अधिकार प्राप्त होंगे। प्रतिवेदन में ऐसे 19 अधिकारों की चर्चा की गई थी। और आठवां, भाषाई आधार पर देश के प्रांतों का पुनर्गठन किया जाएगा। इस संविधान पर लखनऊ में हुए दूसरे सर्वदलीय सम्मेलन में विचार हुआ और उसे सम्मेलन ने स्वीकार कर लिया, यद्यपि मुस्लिम लीग द्वारा इसकी स्वीकृति न दी। कांग्रेस की ओर से नेहरू प्रतिवेदन की योजना दिसंबर 1928 की कलकत्ता कांग्रेस में इस शर्त पर स्वीकृति दी गई कि उसमें प्रस्तावित औपनिवेशिक स्तर तभी स्वीकार्य हैं जब अंग्रेज़ी संसद 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस तक उसे कानून का रूप दे दे, अन्यथा पूर्ण स्वराज्य को ध्येय मानकर कांग्रेस द्वारा सरकार के विरुद्ध अहिंसापूर्ण आंदोलन किया जाएगा। नेहरू प्रतिवेदन व मुस्लिम लीग। नेहरू प्रतिवेदन के माध्यम से भारत की संवैधानिक व सांप्रदायिक समस्या का जो हल प्रस्तुत किया गया था, मुस्लिम लीग को वो अमान्य रहा और उसकी ओर से जिन्ना द्वारा चौदह सूत्रीय अन्य हल प्रस्तुत किया गया, जिसमें संघीय व्यवस्था की मान्यता के साथ साथ मुस्लिम हितों की रक्षा के लिए ऐसी व्यवस्था पर ज़ोर दिया गया, जिसमें पहला, विधानसभाओं व अन्य प्रतिनिधि संस्थाओं में अल्पसंख्यकों के लिए उचित व पर्याप्त प्रतिनिधित्व प्राप्त हो। दूसरा, जहाँ उनका बहुमत हो, वहाँ उन्हें घटाकर अल्पमत न कर दिया जाए। तीसरा, केंद्रीय विधानमंडल में मुसलमानों का प्रतिनिधित्व कम से कम एक तिहाई हो। चौथा, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व पृथक निर्वाचन पद्धति के द्वारा किया जाए और वो तब तक रहे जब तक कोई संप्रदाय स्वयं संयुक्त निर्वाचन पद्धति को स्वीकार न कर ले। पांचवा, ऐसा कोई प्रादेशिक पुनर्विभाजन न किया जाए जिससे पंजाब, बंगाल और पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत में मुस्लिम बहुमत में कोई कमी आए। छठा, किसी भी संप्रदाय के तीन बटा चार सदस्यों द्वारा अपने हितों के विरुद्ध घोषित कोई भी विधेयक किसी भी प्रांतीय विधानसभा अथवा केंद्रीय विधानसभा द्वारा पारित न हो। सातवां, सरकारी नौकरियों में मुसलमानों को उचित भाग मिले। आठवां, मंत्रिमंडल में कम से कम एक बटा तीन मंत्री मुसलमान रहें। नौ, विधान में कोई परिवर्तन तभी हो जब संघ की सभी इकाइयाँ उसे स्वीकार करें।
इंग्लैंड में शासन परिवर्तन, ब्रिटिश भारत व देशी राज्यों व अंग्रेज़ी शासन के प्रतिनिधियों का असफल सम्मेलन। इसी बीच इंग्लैंड में सरकार का परिवर्तन हुआ और वहाँ मजदूर दल की सरकार की स्थापना हुई। नवीन भारत मंत्री ने तत्कालीन वायसरॉय लॉर्ड इरविन को विचार विनिमय हेतु इंग्लैंड बुलाया। वहाँ से लौटकर उन्होंने 31 अक्टूबर उन्नीस को एक वक्तव्य दिया, जिसे कलकत्ता कांग्रेस के प्रस्ताव का सरकारी उत्तर समझा जा सकता है। वक्तव्य के अंत में वॉयसरॉय द्वारा कहा गया कि सरकार की राय में सन 1917 की घोषणा से ये बात स्पष्ट है कि भारत की वैधानिक प्रगति की स्वाभाविक समस्या जैसा उसमें सोचा गया है, औपनिवेशिक स्वराज्य की प्राप्ति है। वक्तव्य में ये संकेत भी दिया गया कि शीघ्र ही ब्रिटिश भारत तथा भारतीय रियासतों के प्रतिनिधियों का एक सम्मेलन आगामी शासन योजना पर विचार करने के लिए बुलाया जाएगा। कांग्रेस तथा अन्य राष्ट्रीय नेताओं की ओर से एक सम्मिलित वक्तव्य प्रकाशित हुआ, जिसमें सरकार से ये मांग की गई कि भारत सरकार की नीति में अब इस प्रकार का परिवर्तन होना अनिवार्य है, जिससे जनता ये अनुभव कर सके कि आज से नवीन युग प्रारंभ हो गया है तथा नवीन विधान इसी बात को लिखित रूप देने वाला होगा। गांधी जी ने अपने पत्र यंग इंडिया में 14 नवंबर उन्नीस को लिखा था, मैं औपनिवेशिक स्तरीय संविधान के लिए प्रतीक्षा कर सकता हूँ, यदि मुझे सक्रिय वास्तविक औपनिवेशिक स्तर प्राप्त हो सके, अर्थात यदि वास्तविक हृदय परिवर्तन हो सके तथा अंग्रेज़ों की ये वास्तविक इच्छा हो कि भारत एक स्वतंत्र व आत्मसम्मानी राष्ट्र बने और भारत के अंग्रेज़ अधिकारियों में सच्ची सेवा की भावना हो, परंतु इसका अर्थ ये होगा कि स्टील की संगीनों का स्थान जनता की सद्भावना को प्राप्त हो। पृष्ठ चौरासी। इसलिए ब्रिटिश प्रवक्ता किसी भारतीय को जब ये स्पष्ट कहता है कि औपनिवेशिक स्वराज्य वो इस शताब्दी में प्राप्त नहीं कर सकता तो उसकी भावना यही बनती है कि ग्रेट ब्रिटेन कुछ कम की बात नहीं करना चाहता। ऐसी स्थिति में कांग्रेस की ओर से ये स्पष्ट मांग की गई कि प्रस्तावित गोलमेज परिषद में जो वार्ता हो, वो औपनिवेशिक स्तर को आधार मानकर की जाए तथा उसकी सफलता के लिए उपयुक्त वातावरण बने। इसके लिए राजनीतिक बंदियों को मुक्त किया जाए, परंतु जैसा उस समय के भारत मंत्री लॉर्ड बर्किनहेड ने वॉइसरॉय लॉर्ड इरविन को लिखा था, सम्राट की सरकार भारत के राजनीतिक विकास के अंतिम एवं सुदूर लक्ष्य के रूप में भी औपनिवेशिक स्तर शब्दावली के प्रयोग के विरुद्ध है, क्योंकि औपनिवेशिक स्तर का अभिप्राय है अपने भाग्य का निश्चय स्वयं करना। तथा इस अधिकार को भारत को न तो हम इस समय देना चाहते हैं और न हम इस प्रश्न पर कोई पूर्वोक्ति ही करना चाहते हैं कि वो आगे कभी भारत को प्राप्त होगा।
ऐसी स्थिति में 23 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को लॉर्ड इरविन तथा भारतीय नेताओं की बातचीत हुई, जिसमें गांधी जी की इस मांग को कि प्रस्तावित परिषद की कार्रवाई औपनिवेशिक स्वराज्य को आधार मानकर की जाए, लॉर्ड इरविन स्वीकार न कर सके। वार्ता भंग हो गई और कांग्रेस को ये स्पष्ट विदित हो गया कि इस प्रकार की परिषदों तथा कोरी योजनाओं से कोई लाभ नहीं हो सकता। लाहौर कांग्रेस अधिवेशन पूर्ण स्वराज्य की घोषणा। परिणाम स्वरूप लाहौर कांग्रेस में नेहरू योजना अनुसार शासन की मांग समाप्त समझी गई और कांग्रेस का ध्येय मद्रास में स्वीकृत प्रस्ताव के आधार पर पुनः पूर्ण स्वतंत्र हो गया। 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को लाहौर कांग्रेस ने प्रस्ताव पास किया कि वर्तमान परिस्थितियों में प्रस्तावित गोलमेज परिषद में सम्मिलित होने से कोई लाभ नहीं हो सकता। ये घोषित किया गया कि कांग्रेस विधान की पहली धारा में स्वराज्य शब्द का अर्थ स्वाधीनता है तथा अब से कांग्रेस के समस्त सदस्य अपना सारा ध्यान भारत के लिए पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्त करने की ओर लगा देंगे। कांग्रेस समिति को अधिकार दिया गया कि जब वो उचित समझे, चुने हुए क्षेत्रों में अथवा अन्य प्रकार से उन आवश्यक बचाव के साथ जिनको वो आवश्यक समझे, सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ कर दे, जिसमें कर बंदी भी सम्मिलित है। उसी दिन मध्यरात्रि के समय रावी तट पर ठिठुरा देने वाली शीत में उत्साह व उत्तेजना से भरे विशाल समूह के बीच कांग्रेस के तत्कालीन अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू ने स्वाधीनता का तिरंगा फहराया और कांग्रेस का ध्येयपूर्ण स्वराज्य घोषित किए जाने का निम्नांकित प्रस्ताव पारित किया। पिछले वर्ष कलकत्ता में हुए अधिवेशन में पारित संकल्प के अनुसार कांग्रेस ये घोषणा करती है कि कांग्रेस संविधान के अनुच्छेद एक में आए हुए शब्द स्वराज्य का अर्थ पूर्ण स्वाधीनता होगा। अतः उपर्युक्त वे परिस्थितियाँ थीं जिनमें होकर भारत का राष्ट्रीय आंदोलन असहयोग से उस सविनय अवज्ञा आंदोलन तक पहुँचा, जिसका श्री गणेश महात्मा गांधी के प्रसिद्ध नमक सत्याग्रह से हुआ। पृष्ठ पिचासी।